जय श्री खाटू श्याम। स्वागत है आपका एक नए वीडियो में। आज हम रोड ट्रिप कर रहे हैं दिल्ली से राजस्थान। आपको इस दर्शन कराएंगे इस वीडियो में हम खाटू श्याम जी के। चलिए हमारे साथ बने रहिएगा इस वीडियो में। अभी हम लगभग रात के साढ़े बारह बज रहे हैं और हम निकल पड़े हैं यहाँ से। धौला कुआं पहुँच चुके हैं हम गोल चक्कर पे। यहाँ से अभी हम लेफ्ट लेंगे गुड़गांव हाईवे के लिए, जो राजस्थान हाईवे को कनेक्ट करता है। अभी हम धौला कुआं गोल चक्कर से निकल रहे हैं आगे। चलिए हम आगे आ चुके हैं अभी, और पेट्रोल डलवाना है हमें अपनी गाड़ी में, तो अभी पेट्रोल पंप आगे है, वहाँ से पेट्रोल फिल करा के हम आगे निकलेंगे। और हम यहाँ से जयपुर हाईवे पे आ चुके हैं। इस हाईवे पे बहुत ज़्यादा ट्रैफिक होता है और ये दो लेन का हाईवे है अभी। और रात के लगभग चार बज गए हैं, हम आगे निकल रहे हैं यहाँ से। और अभी हमें टी ब्रेक लेना है, तो हम देखते हैं कहीं जगह मिलेगी तो अच्छी जगह। और हम टी ब्रेक के लिए रुके हैं, लगभग साढ़े चार पौने पाँच हो रहे हैं रात के। यहाँ से फिर हम आगे निकलेंगे खाटू श्याम जी के लिए। अभी हमने मेन हाईवे से लेफ्ट लेके अंदर की तरफ आ चुके हैं और हम अभी रिंगस के लिए जा रहे हैं यहाँ से। और अभी हम रिंगस के लिए यहाँ से लेफ्ट हुए हैं। ये जो सामने आप फ्लाईओवर देख रहे हैं, यहाँ से फ्लाईओवर उतर के ही रिंगस चौक है, जहाँ से लोग अपनी यात्रा शुरू करते हैं। यहाँ से लगभग पाँच किलोमीटर आगे है खाटू श्याम जी का मंदिर। यहीं से लोग अपनी यात्रा पैदल ही स्टार्ट कर देते हैं सुबह। अभी लगभग सुबह के साढ़े पाँच बज रहे हैं और हम मंदिर के पास जा रहे हैं यहाँ से आगे। काफ़ी लोग पैदल ही जा रहे हैं यहाँ पे, झंडा उठा के पैदल ही पैदल जाते हैं वो मंदिर तक। बहुत ही ज़्यादा मान्यता है इस मंदिर की, बहुत दूर दूर से लोग आते हैं यहाँ पे। अभी हम लगभग श्याम गेट पे पहुँचने वाले हैं और यहाँ पे हम दर्शन करने के लिए निकल चुके हैं। और अभी हम मेन मार्केट से होते हुए आगे जा रहे हैं और ये जो सामने आप देख रहे हैं ये मेन मार्केट है और ये श्याम चौक के पास पहुँच गए हैं।
और ये जो श्री श्याम देवाय नमः लिखा हुआ है, ये मेन मंदिर का गेट है, यहीं से एंट्री होती है मेन मार्केट में। और यहाँ पे बहुत सारी प्रसाद की शॉप्स हैं, यहाँ पे आप पेड़े, ड्राई फ्रूट्स, लड्डू सब कुछ ले सकते हैं यहाँ पे प्रसाद के रूप में, जो अंदर चढ़ावा चढ़ता है प्रसाद। चलिए हम आगे दर्शन के लिए चलते हैं। तो अभी मेन गेट से एंट्री बंद है, तो पीछे की गेट से जाना होगा क्योंकि भीड़ बहुत ज़्यादा है, तो मेन गेट से एंट्री अलाउड नहीं है आज। अभी हमें पीछे के गेट से भेजा जा रहा है। तो अभी हम, ये पीछे का गेट है प्राचीन सीता मंदिर द्वार, यहाँ से हम अंदर जाएंगे पीछे के गेट से। अभी हम लाइन में लग चुके हैं और यहाँ आगे जा रहे हैं दर्शन करने के लिए।
बहुत ज़्यादा भीड़ है। देखिए कितने बड़े बड़े पंखे लगे इस प्रांगण में मंदिर के, बहुत ही बड़े बड़े।
यहाँ पे बहुत ज़्यादा भीड़ है, तो गर्मी भी बहुत ज़्यादा है। गर्मी से बचाने के लिए यहाँ पे वाटर स्प्रे हो रहा है, कूलर भी बहुत ज़्यादा लगे हुए हैं यहाँ पे। देखिए वाटर स्प्रे हो रहा है और गर्मी बहुत ही ज़्यादा है, इसलिए भक्तों की भीड़ बहुत ज़्यादा है यहाँ पे।
अभी हमें यहाँ जाना है और हम यहाँ से घूमते हुए इधर से यहाँ से जाएंगे और अभी हम यहाँ पे हैं लाइन में।
अभी मंदिर परिसर में तो वीडियो और कैमरा अलाउड नहीं है, हम वीडियो अंदर बना नहीं सकते, तो आप यहीं से दर्शन कीजिए क्योंकि अंदर मंदिर परिसर में वीडियो बनाना अलाउड नहीं है, फोटो खींचना। जय श्री श्याम।
अभी हम दर्शन करके आ गए हैं और बाहर से ये देखिए यहाँ से हम एग्जिट हो रहे हैं बाहर मंदिर के। अभी हम मंदिर से बाहर निकल रहे हैं। ये देखिए मंदिर के बाहर जाने का रास्ता है।
चलिए आपको लेके चलते हैं श्याम कुंड की तरफ। ये वही रास्ता है जो श्याम कुंड की तरफ जाता है। यह वही स्थान है जहाँ पे श्याम जी की मूर्ति प्रकट हुई थी। इसको स्थान को श्याम कुंड कहता जाता है। और कोविड के बाद ये अभी तक ओपन नहीं हुआ है लोगों के लिए, तो ये अभी क्लोज ही है। देखिए सामने आप। जय श्री श्याम। मिलते हैं आपको एक नए वीडियो में।